ये हमारे पास हमारे जावा के ट्यूटोरियल का ट्यूटोरियल नंबर 13 है, जिसमें हम लोग देखेंगे अरेज क्या होती है। अरेज से पहले मैं, जैसे हम लोग पहले बनाते थे, कोई भी इंटीजर का बना लेता हूँ, मैंने कोई टेन नंबर लेने इंटीजर के, तो मैं क्या करूँगा, इंट नंबर नम वन ले लेता हूँ, नम वन में मैंने फोर रख दिया, एंड देन क्या करूँगा, int num two is equal to five, and then int num three में क्या रख दूँगा मैं, सिक्स, इस तरह। अब मैंने टेन लेने हैं तो मैं क्या करूँगा, इसको टेन टाइम लिखूँगा, num int num one, int num two, int num three. अगर मुझे टेन से ज़्यादा भी इंटीजर चाहिए होंगे तो मैं क्या करूँगा, इस तरह लिखता जाऊँगा, ठीक हो गया। लेकिन इस प्रॉब्लम को ख़त्म करने के लिए हमारे पास आती हैं अरेज। अरेज को हम लोग ये कह सकते हैं कि अरेज हमारे पास होती हैं कलेक्शन ऑफ वेरिएबल्स। ये मैं तीन दफ़ा लिखा, num one, num two, num three, तो बजाय इसके कि मैं बार बार वेरिएबल बनाता जाऊँ, इसके लिए मैं सिर्फ एक दफ़ा लिखूँगा और इसको साइज दे दूँगा तीन का। तो अरे बनाने का हमारे पास सिंटैक्स क्या है, पहले मैं लिख लेती हूँ हमारे पास data type कौन सी है, किस data type की मैंने अरे बनानी है। लेट्स सपोज मैंने अरे इंटीजर की बनानी है, तो मैं लिखूंगा इंट एंड देन मैं लिखूंगा अपनी स्क्वायर ब्रैकेट्स, एंड देन उसके बाद मैं इसका नाम रख दूंगा, कोई भी नाम रख दिया वेरिएबल का, नंबर्स रख दिया। अब जो लोग सी प्लस प्लस बैकग्राउंड से आए हैं वो इस तरह भी लिख सकते हैं, ये मैंने इस तरह लिखा, वो इस तरह भी लिख सकते हैं इंट नंबर्स एंड इसी तरह, इस तरह। और ये वाला जो मैंने दूसरा तरीका लिखा है और पहला तरीका ये सेम ही है, लेकिन हम लोग इस तरह लिखेंगे पहले वाले तरीके की तरह। पहले वाला तरीका ही प्रेफर किया जाता है जावा में। अब ये हमारे पास नंबर्स की अरे बन गई। अब इसको साइज देना है कि कितने साइज के हमें अरे चाहिए, तो इसके लिए मैं लिखूंगा numbers equal to new int and then इसमें दे दूंगा मैं अपना साइज, मुझे फाइव की लेट्स सपोज चाहिए। ये क्या करेगा, मुझे, मुझे फाइव वेरिएबल्स बना देगा नंबर्स के, numbers one, numbers two, number three, number four and number five. ठीक हो गया। बजाय इसके कि मैं बार बार लिखता int number one, number two, number three, number four and number five, इसने मुझे पाँच बना दिया। अगर मैं टेन लिखूंगा तो ये मुझे दस बना देगा वेरिएबल्स। ठीक हो गया। और मैं फाइव कर लेता हूँ। एक चीज़ नोट कीजिएगा, हमारी जो अरे होती है इसका स्टार्टिंग इंडेक्स ज़ीरो होता है। जैसे हमारी जो सेंचुरी है, ठीक है, ये जीरो, जीरो से स्टार्ट होती है और नाइन्टी नाइन पे ख़त्म होती है। मतलब अब दो हज़ार से स्टार्ट होती है एंड टू थाउजेंड नाइन्टी नाइन पे जा ख़त्म होगी। अरेज भी सेम इसी तरह ज़ीरो से स्टार्ट होती हैं। मतलब अगर मैंने फाइव की अरे बनाई है तो इसका क्या मतलब होगा, ज़ीरो पहला इंडेक्स का होगा, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री एंड फिर फोर, ये होंगे zero one two three four. अगर मैं इसको अपने आउटपुट करवाऊँ, मैं लिखूंगा for int i is equal to zero, i less than, मेरे पास क्या था अरे का नाम, नंबर्स, नंबर्स डॉट लेंथ, and then i plus plus numbers, sorry, okay, and then मैं इसको अपने आई को प्रिंट करवाता हूँ, sys out and then print i को कैसे अरे को प्रिंट करवाना है, मैं लिखूंगा नंबर्स एंड देन मेरे पास जो स्क्वेयर ब्रैकेट्स हैं एंड देन लिखूंगा उसके अंदर आई। आई पहली दफ़ा क्या होगा 0, फिर आई 1 2 3 4, जब 5 आएगा तो ये लूप टर्मिनेट हो जाएगी। अगर मैं इसको प्रिंट करूं तो ये बाय डिफ़ॉल्ट मुझे सारे 0 0 0 शो करवा देगा। अगर मैंने अपनी अरे को कोई भी वैल्यू देनी हो, कोई वैल्यू असाइन करनी हो, तो मैं करूँगा नंबर्स, लाइक नंबर्स मेरे पास 0 पहला इंडेक्स था, जीरो जीरो से स्टार्ट होगी ना अरे, 0 को मैं देता हूँ लाइक 5 एंड देन इसी तरह मैं इसको कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। मैं पहले इंडेक्स को लाइक लेट्स सपोज वैल्यू दे देता हूँ 7 एंड फिर सेकंड को दे देता हूँ 13 एंड देन मैं दे देता हूँ 4 को 16 एंड देन 7 को आई इधर 3 एंड देन 4, 7 मैंने क्या दिया, इसमें देता हूँ वैल्यू 7। ओके, अगर मैं इसको रन करूँ तो ये मुझे आउटपुट शो करेगा 5 7 13 16 एंड 7। ठीक हो गया। ये तो इस तरह हम अरे को इनिशियलाइज कर सकता हूँ। अगर मैं अरे को उसी वक्त इनिशियलाइज करूँ, लेट्स सपोज मैं एक और अरे बनाता हूँ, मैं लिखूंगा इंट, मेरे पास स्क्वायर ब्रैकेट्स एंड कोई भी नाम रख लेता हूँ, इसका अरे नाम रख लिया मैंने। ठीक हो गया। इधर अगर मैं इनिशियलाइज करूँगा, मैं देता हूँ 5 7 9, तो फिर मुझे कोई भी इसे दोबारा में साइज़ देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो ऑटोमेटिकली ले लेगा size. Like let's suppose 1 2 3 4 5 6, तो ये ऑटोमेटिकली ले लेगा कि हमारे पास जो अरे है वो 6 साइज़ की है। ठीक हो गया। एंड देन अगर मैं इस अरे को प्रिंट करवाऊँ, मैं लिखूंगा for int i is equal to 0, i less than मेरे पास क्या था, ये अरे था नाम इसका रखा, array dot length and then i plus plus. मैं लिखूंगा sys out control space and then इसमें मैं प्रिंट अपने अरे करूंगा अरे आई। ओके, ये 6 साइज है तो ये 0 1 2 ये चलेगी कहाँ तक, मैं इधर लिख देता हूँ 0 चलेगा, 1 2 3 4 एंड 5 चलेगी। अगर मैं पहले वाले को ख़त्म कर दूँ, अब रन करते हैं तो ये दूसरे वाले मुझे शो पूरी प्रिंट करवा देगा। इस तरह हम अरे को डिक्लेयर कर सकते हैं और अरे का हमारे पास यही फ़ायदा होता है। लेकिन हमारे माइंड में एक और क्वेश्चन आ रहा होगा कि हमने किया था इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए, मतलब नंबर 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर 4 को ख़त्म करने के लिए हम लोगों ने किया था, लेकिन यहाँ पर तो हम ये लोग यहाँ भी यही काम कर रहे हैं। इसके लिए हम लोग इसको यूज़र से इनपुट करवा लेंगे। ठीक हो गया। अब यूज़र से इनपुट करवाएंगे तो बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एक दफ़ा ही लिखेंगे तो ये सारा काम हो जाएगा।